हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल पर। तो आज हम बात करते हैं न्यू टॉपिक cannula. इसमें हम पढ़ेंगे टाइप्स, Size और कलर। तो सबसे पहले हम बात करते हैं इसके गेज के बारे में। जितना कैनुले का गेज कम होगा उसका डायमीटर उतना ही ज़्यादा होगा, यानी कि अपोजिट होता है उससे। तो सबसे पहले हम बात करते हैं ऑरेंज कलर। ऑरेंज कलर का गेज होता है फोर्टीन गेज, एक्सटर्नल डायमीटर होता है two point one M M और इसमें हम flow rate two forty M L per minute के हिसाब से मतलब पेशेंट को फ्लूइड इंसर्ट कर सकते हैं। इसकी लेंथ होती है फोर्टी फाइव एम एम और यूज़ करते हैं हम सर्जिकल और ट्रॉमा वाले केस में। बात करते हैं सेकंड ग्रे cannula. इसका गेज होता है सिक्सटीन, एक्सटर्नल डायमीटर होता है देखो कम। अगर हमारा गेज बढ़ रहा है तो डायमीटर हमारा कम होता चला जाएगा। और इसमें हम फ्लो रेट करते हैं, मतलब पेशेंट के अंदर कितना इंसर्ट कर सकते हैं fluid one eighty M L per minute के उससे। और इसकी भी लेंथ हमारी सेम होती है फोर्टी फाइव एम एम और यूज़ होता है ये भी ट्रोमा और सर्जिकल प्रोसीजर वाले केस में। तो नेक्स्ट की हम बात करते हैं वाइट cannula. इसका गेज हमारा होता है सेवनटीन और एक्सटर्नल डायमीटर इसका कम हो जाता है थोड़ा सा one point seven M M और फ्लो रेट की हम बात करें one forty two M L per minute हम इसको क्या है पेशेंट की बॉडी में फ्लूइड इंसर्ट कर सकते हैं इस cannula की हेल्प से। इसकी लेंथ की बात करें, मतलब लंबाई की बात करें इसकी, तो पैंतालीस एम एम और ये भी क्या हमारा ट्रॉमा, मेजर सर्जरी और क्या है पेशेंट के अंदर अगर हमें फ्लूइड रिप्लेसमेंट करना होता है तो हम इस कैनुले का यूज़ करते हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं ग्रीन cannula, यानी कि ग्रीन कलर के कैनुले की। इसका गेज हो जाता है एटीन गेज, एक्सटर्नल डायमीटर कम हो जाता है one point three M M और फ्लो रेट इसमें हमारा थोड़ा कम हो जाता है क्योंकि डायमीटर्स क्या है हमारा कम हो रहा है, तो इस हिसाब से इसमें फ्लूइड फ्लूइड क्या है हमारा कम जाएगा थोड़ा। इसकी लेंथ होती है थर्टी टू एम एम से लेके फोर्टी फाइव एम एम तक और यूज़ होता है हमारा ये भी किसमें, ट्रोमा या अगर हमें पेशेंट में जल्दी ब्लड ट्रांसफ्यूज़न करना है। नेक्स्ट कलर की बात करें पिंक, ये क्या है हमारा एक नॉर्मली इंट्रावेनस फ्लूइड के लिए हमारा ये सबसे ज़्यादा यूज़ होता है और इसका गेज होता है ट्वेंटी और इसका डायमीटर जो होता है one point one M M और फ्लो रेट इसमें हम कितना दे सकते हैं पेशेंट को सिक्सटी एम एल पर मिनट से हम इसके क्या है बॉडी में फ्लूइड इंसर्ट कर सकते हैं। इसकी लेंथ हो जाती है थर्टी टू एम एम और इसको हम normally I V and blood transfusion के लिए यूज़ करते हैं। तो नेक्स्ट की हम बात करते हैं ब्लू cannula. इसका गेज होता है ट्वेंटी टू, मतलब ट्वेंटी टू गेज का, और एक्सटर्नल डायमीटर इसका कम हो जाता है zero point nine M M. और इसमें इसके मतलब इस कैनुले की हेल्प से हम कितना फ्लूइड बॉडी में इंसर्ट करते हैं, thirty six M L per minute, यानी कि जो फ्लूइड इंसर्ट होता है। और इसकी लेंथ कम हो जाती है ट्वेंटी फाइव एम एम, और इसे हम बच्चों में और ओल्डर अडल्ट में हम इसका यूज़ करते हैं। नेक्स्ट की हम बात करते हैं येलो cannula, जिसका गेज हो जाता है ट्वेंटी फोर गेज, डायमीटर बहुत कम हो जाता है zero point seven M M, और इसमें फ्लो रेट भी हमारा कम होगा फ्लूइड का, वो होगा ट्वेंटी एम एल पर मिनट। और इसकी हम लेंथ की बात करें तो नाइनटीन एम एम, और यूज़ हम किस में करते हैं, नियोनेट्स, चिल्ड्रन और ओल्ड एज पेशेंट में हम इसका यूज़ करते हैं। नेक्स्ट की हम बात करते हैं पर्पल और वॉयलेट cannula. तो इसका गेज सबसे कम होता है twenty six gauge, external diameter बहुत कम हो जाता है, सबसे कम इसी का रहता है zero point six M M का। और इसका जो फ्लो रेट है वो भी बहुत कम होता है, यानी कि thirty M L per minute. और लेंथ इसकी होती है नाइनटीन एम एम। यूज़ किस चीज़ में करते हैं हम इसका, इसका सबसे ज़्यादा यूज़ होता है नियोनेट्स, जो हमारे नियोनेट्स होते हैं उसमें यूज़ इसका होता है। Thank you. अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, फॉलो।